Hlo friends, welcome to HP EXAM CRACK. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, जो मच अवेटेड एग्ज़ाम था traffic inspector का, उसको कमीशन ने कंडक्ट करवा दिया है। तो आज हम इसका जो इस एग्ज़ाम में hp gk के क्वेश्चन पूछे गए थे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस एग्ज़ाम में जो हिमाचल का क्वेश्चन पूछा गया था वो है टुंडा वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो जो टुंडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये हिमाचल प्रदेश के चंबा ज़िले में स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा A, option A, Chamba district. Next है Dahar is a tributary of which river और ऑफ एचपी। जो डहर है वो हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option D, none of these. जो डहर है ये आपकी व्यास की ट्रिब्यूटरी है, तो व्यास आपके पास ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो नन ऑफ these जो है ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Ropa valley is in which district of HP. जो रूपा घाटी है ये हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये आपके स्थित है किन्नौर में, तो ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट होगा, किन्नौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bhunda festival is celebrated in which district of HP. तो चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, जो भुंडा उत्सव है ये वैसे जो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू ज़िला है यहाँ के एक निरमंड नामक स्थान पर मनाया जाता है। तो हर बारह साल के बाद ये भुंडा उत्सव होता है और कुल्लू जो आपका ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन में नहीं दिया गया था, तो इसमें से जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी जो है, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट था आपका गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, जो गोची उत्सव है इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो भी होगा ऑप्शन डी जो है आपका, नन ऑफ these. Next है रानी खैरगढ़ी हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले से संबंधित है? तो जो रानी खैरगढ़ी है ये संबंधित है आपके मंडी ज़िले से, तो ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट होगा, मंडी। नेक्स्ट है आपका गढ़कुफर झील हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो जो आपकी गढ़कुफर झील है ये स्थित है आपके डिस्ट्रिक्ट शिमला में, तो ऑप्शन ए जो है ये आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था first governor general to visit Shimla was. जो शिमला की यात्रा करने वाले प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो थे आपके जो लॉर्ड एमहर्स्ट है, तो ऑप्शन डी है ये करेक्ट होगा। और इन्होंने कब यात्रा की थी? इन्होंने की थी अठारह सौ सत्ताईस में। Lord Amherst first governor general थे और शिमला का जो कैनेडी हाउस है वहाँ पर जाके ये रुके थे। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश की प्रथम प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। तो चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा JP university of information technology. तो जेपी यूनिवर्सिटी है, ये है आपकी first private university of HP. Next है Dalhousie was founded in which year. तो देखिए लॉर्ड डलहौजी के नाम पर इसका नाम डलहौजी पड़ा है। तो डलहौजी का जो कार्यकाल वो 1850 के आसपास था। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 1850। 1850 से लेकर 1856 के बीच में इनका कार्यकाल यहाँ पे रहा है इंडिया में। तो 1850 जो ऑप्शन ए है ये आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट है सिरमौरी ताल जो किला है हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो सिरमौरी ताल किला जो स्थित है ये है आपके सिरमौर ज़िला के पौंटा साहिब में। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट होगा, पौंटा साहिब। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा लोकप्रिय रूप से अंगूरों की भूमि से जाना जाता है? Which is popularly known as the land of grapes. जो आपकी किन्नौर है, किन्नौर में एक जगह है रिब्बा, तो रिब्बा जाना जाता है आपका लैंड ऑफ ग्रेप्स के नाम से भी। नेक्स्ट है अर्धनारेश्वर मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो जो आपका अर्धनारेश्वर मंदिर है ये आपका स्थित है मंडी में। तो ऑप्शन बी जो है ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट है ठियोग राज्य की स्थापना किसने की थी? देखिए जो ठियोग राज्य है इसकी स्थापना जो सत्रहवीं शताब्दी में मानी जाती है, तो ये की गई थी जयचंद द्वारा। तो ऑप्शन ए जो है ये इसका करेक्ट होगा, जयचंद। और कब हुई थी? सेवनटीन्थ सेंचुरी में। और एक फैक्ट इससे बता देता हूँ, और इसके साथ एक लगती रियासत है वो है बलसन। ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि बलसन की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई थी, तो वो की गई थी आपकी अलग सिंह द्वारा। ठीक है, तो ये फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है Bhuri Singh museum was founded in which year. तो भूरी सिंह जो म्यूजियम है इसकी स्थापना बताना है आपको कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो फ्रेंड्स ये की गई थी 1908 एडी में। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश में क्षेत्रीय परिषद किस वर्ष में समाप्त हुई? देखिए तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी 1963 में। देखिए जब एक नवंबर 1956, ठीक है, ये डेट आपको याद रखनी है। इस दिन क्या होता है कि जो हिमाचल प्रदेश को यूनियन टेरिटरी बनाया जाता है, ठीक है, और लेफ्टिनेंट गवर्नर जो बजरंग बहादुर थे उन्हें लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया जाता है। तो उस दिन से लेकर जो यूनियन टेरिटरी है ये 1963 तक इफेक्टिव रहती है। तो 1963 में क्या होता है, government India, government of India एक एक्ट लेकर आती है, यूनियन टेरिटरी एक्ट 1963, उसका नाम होता है यूनियन टेरिटरीज एक्ट 1963, ठीक है। और एचपी इसमें क्या होता है, टेरिटरी जो काउंसिल है उसे कन्वर्ट किया जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 1963। तो यही आपसे पूछा गया कि क्षेत्रीय परिषद किस वर्ष में समाप्त हुई, तो क्षेत्रीय परिषद तब तक इफेक्टिव रही जब तक वहाँ पे फिर से जो आपकी विधानसभा है उसकी स्थापना नहीं की गई। तो विधानसभा पुनः कब बनाई गई थी, वो बनाई गई थी 1963 में, और उस एक्ट का नाम था यूनियन टेरिटरी एक्ट 1963 HP। तो ये आपको याद रखना है, ये फैक्ट इस क्वेश्चन से रिलेटेड थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमाचल प्रदेश की ऊहल जो स्टेज थ्री है जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? तो ये है आपकी Himachal Pradesh state electricity board limited. तो HPSC भी इसका करेक्ट आंसर होगा। और एक फैक्ट आपको इससे बता देता हूँ, इससे कई बार पूछ लिया जाता है कि ऊहल थ्री है, स्टेज थ्री है, इसकी जो आपकी टोटल कैपेसिटी कितनी है, तो ये है आपकी हंड्रेड मेगावाट, हंड्रेड मेगावाट। और बरोट वैली जो है वहाँ पे ये स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। और हिमाचल प्रदेश का जो इस एग्जाम में लास्ट क्वेश्चन पूछा गया था वो है Karthi is a folk dance of which district of HP. जो करथी है वो हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले का लोक नृत्य है? तो देखिए ये लोक नृत्य है आपका ज़िला कुल्लू का, तो ऑप्शन ए जो होगा वो करेक्ट होगा। तो ये थे इस एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट जो भी आपके हिमाचल से रिलेटेड जीके थी। नेक्स्ट वीडियो हम डिस्कस करेंगे कि बाकी जो जीके के क्वेश्चन इस एग्जाम में पूछे गए थे वो किस तरह से थे। तो चलिए friends, till then keep watching and keep studying.